हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। इस वाले वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं HEART PROCESS KE BAARE MEIN। Heart है, वो कैसे फंक्शन करता है, उसका प्रॉपर PROCESS क्या है, तो उसके बारे में आज हम ज़रा पढ़ेंगे, ठीक है। HEART PROCESS के जाने से पहले हम कुछ चीज़ें और जानेंगे, जैसे उसमें कुछ चीज़ें टर्म्स आती हैं, जैसे डीऑक्सीजनेटेड, ऑक्सीजनेटेड, तो ये सब टर्म्स के बारे में आप, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। ऑक्सीजनेटेड का मतलब क्या होता है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड मतलब जिस ब्लड में ऑक्सीजन हो, ठीक है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड का मतलब जिस ब्लड में ऑक्सीजन हो, और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का मतलब होता है कि जिस ब्लड में ऑक्सीजन ना हो, यानी कि वो जो ब्लड है उसमें ऑक्सीजन ना हो, ऑक्सीजन के अलावा कुछ और मटेरियल्स हो। तो ये सब कुछ टर्म्स हैं जो मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है। जो हमारा heart है, एक ऑर्गन है, ठीक है, हमारी बॉडी में, ठीक है, उसका फंक्शन क्या है, उसका एक पर्टिकुलर फंक्शन क्या है, उसका फंक्शन है कि हमारी बॉडी में ब्लड को पंप करना, ठीक है। क्या काम करना? ब्लड को पंप करना। अब वो ब्लड को पंप करता क्यों है? क्योंकि ब्लड में कुछ ऐसे मटीरियल्स होते हैं, ब्लड का काम होता है ट्रांसपोर्टेशन का काम होता है। कौन सा काम होता है? ट्रांसपोर्टेशन का, ठीक है। ब्लड क्या करता है, एक चीज़ को दूसरी जगह तक क्या करता है, ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है। तो ये जो ब्लड है ये heart के थ्रू पंप करा जाता है, ठीक है। और इस ब्लड में बहुत सारे मटेरियल्स होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट तो हमारा ऑक्सीजन हो गया, ये ऑक्सीजन कैरी करता है और बॉडी के हर पार्ट तक ये ऑक्सीजन को सप्लाई करता है, और उस सप्लाई करने में जो heart है इसको क्या करता है, हेल्प करता है। तो heart क्या कर रहा है, ब्लड को पंप कर रहा है, और ये जो ब्लड है ये पूरी बॉडी तक पहुँच रहा है, वहाँ पर ऑक्सीजन सप्लाई कर रहा है, और भी कुछ मटेरियल्स होते हैं वो सप्लाई कर रहा है, ठीक है। तो जो heart का जो मेन काम क्या होता है, वो ब्लड को पंप करना। अब ये जो ऑक्सीजन है वो कहाँ से आया? हम सभी को पता है कि जो ह्यूमन बींग्स होते हैं वो ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, ठीक है। हमारी बॉडी में जो गैसेस एक्सचेंज कहाँ पे होता है, अगर मैं आपसे पूछूँ तो आपको पता है? अगर आपको पता है तो आप कमेंट सेक्शन में जाओ और लिख दो। तो मैं अब आपको बताता हूँ कि वो कहाँ होता है। वो होता है हमारे बॉडी के लंग्स में। कहाँ पे होता है? हमारे बॉडी के लंग्स में होता है गैसेस एक्सचेंज, जहाँ पे क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी से जो भी प्रोड्यूस होता है और जब हम और जो हम ऑक्सीजन बाहर से लेते हैं उसका क्या होता है, एक्सचेंज होता है। हम कार्बन डाइऑक्साइड को प्रोड्यूस कर देते हैं और ऑक्सीजन को अपनी बॉडी में ले लेते हैं, ठीक है। वो ऑक्सीजन ब्लड के थ्रू heart में आता है, ठीक है। अब heart में आया, यानी कि heart में जो ब्लड है उसमें क्या है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, यानी कि जो heart में जो ब्लड आया लंग्स से वो क्या है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। मैंने ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपको अभी बताया था कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन सा होता है, जिसमें ऑक्सीजन होते हैं, सिंपल, ठीक है। अब वो जो ब्लड है वो कैसे कैसे PROCESS होगा उस heart में, कैसे कैसे वो हमारी बॉडी में जाएगा। Heart के चार चैम्बर होते हैं, जैसे heart के कितने चैम्बर होते हैं, चार चैम्बर होते हैं। एक होता है लेफ्ट और दूसरा होता है राइट। लेफ्ट साइड में होता है मेरे लेफ्ट आर्ट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल, और राइट साइड में होते हैं हमारे राइट आर्ट्रियम और राइट वेंट्रिकल। ये हमारे चार चैम्बर होते हैं ह्यूमन बीइंग में, ठीक है, ठीक है। तो सबसे पहले जो ब्लड आता है वो आता है हमारे heart के कौन से पार्ट में, लेफ्ट आर्ट्रियम में। कौन से पार्ट में, लेफ्ट आर्ट्रियम में, ठीक है। तो जैसे आप कोई भी जब, जैसे मैं यहाँ पे एक एग्जांपल देता हूँ बलून का, जैसे आप कोई भी बलून को फुलाते हो तो क्या होता है, जो बलून क्या होता है, एक्सपेंड होता है, मतलब फैलता है, ठीक है। जब भी आप बलून में हवा फेंक रहे हो तो बलून क्या हो रहा है, फैल रहा है। तो वैसे ही heart में होता है। तो जो ब्लड है वो कहाँ पे आया? लेफ्ट आर्ट्रियम में। heart के कौन से पार्ट में? लेफ्ट आर्ट्रियम में। लेफ्ट आर्ट्रियम में जो ब्लड आया, अब जब भी ब्लड किसी वेंट, आ, किसी चैम्बर में आता है तो वो चैम्बर क्या करता है? रिलैक्स करता है, मतलब एक्सपेंड करता है। जैसे मैंने बलून का एग्जाम्पल दिया था, वैसे ही जो वैसे ही जो चैम्बर है लेफ्ट आर्ट्रियम वो क्या करेगा? एक्सपेंड करेगा जब उसमें ब्लड आ रहा है। अब ब्लड आ गया, अब ब्लड को उसको भेजना है दूसरे चैम्बर में। किस में भेजना है? दूसरे चैम्बर में भेजना है। वो कौन सा चैम्बर है? लेफ्ट वेंट्रिकल में। जब भी लेफ्ट वेंट्रिकल में उसको भेजना होगा तो, तो वो क्या करेगा? <clears throat> तो जो पहले वाला चैम्बर क्या करेगा? कॉन्ट्रैक्ट करेगा। क्या करेगा? अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट करेगा, जिससे क्या होगा, जो ब्लड है वो दूसरे चैम्बर में जा पाएगा। अब चला गया जो ब्लड, अब ब्लड आया था लेफ्ट आर्ट्रियम से, अब कहाँ जा रहा है? लेफ्ट वेंट्रिकल से। लेफ्ट वेंट्रिकल से जो ब्लड है वो कहाँ जाएगा? पूरी बॉडी में चला जाएगा। मैंने बताया था जो ब्लड आया था लेफ्ट आर्ट्रियम में वो कौन सा ब्लड था? ऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड? ऑक्सीजनेटेड ब्लड था वो। ऑक्सीजनेटेड ब्लड था, यानी कि अब सभी पार्ट तक हमारे जो ऑक्सीजन क्या पहुंच जाएगा ब्लड के थ्रू, ठीक है। अब सभी पार्ट तक ब्लड पहुंच गया, सभी पार्ट तक ब्लड पहुंच गया, ऑक्सीजन पहुंच गया, ठीक है। अब वो जो ब्लड है, अब उसने सभी को ऑक्सीजन पहुंचा दिया। अब वो जो ब्लड आ रहा है दोबारा से heart के पास, अब उसके पास ऑक्सीजन नहीं है, यानी कि वो कौन सा ब्लड है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, जो मैंने आपको बताया था। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मतलब उसमें ऑक्सीजन नहीं है, वो ब्लड आ रहा है दोबारा से heart के पास ऑक्सीजन लेने, यानी कि अब कौन सा ब्लड आ रहा है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, ठीक है। अब कौन से पार्ट में आएगा? पहले कौन से पार्ट में आया था? लेफ्ट पार्ट में आया था, ठीक है। अब आ रहा है वो राइट पार्ट में। तो सबसे पहले आएगा वो राइट आर्ट्रियम में, यानी कि जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो सबसे पहले आएगा राइट आर्ट्रियम में। राइट आर्ट्रियम से वो जाएगा राइट वेंट्रिकल में जाएगा। अब जाएगा, ठीक है, यानी कि जो अब ब्लड आ गया राइट वेंट्रिकल में, राइट वेंट्रिकल से वो ब्लड जाएगा लंग्स में। लंग्स में क्यों जाएगा? लंग्स में क्यों जाएगा अगर मैं आपसे पूछूं तो? तो अगर आपको पता है तो जल्दी से आप कमेंट में लिख दो कि क्यों वो लंग्स में जाएगा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जिसके पास ऑक्सीजन नहीं है। वो लंग्स में इसलिए जाएगा ताकि जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है जिसमें सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन नहीं है। कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है? हमारा वेस्ट मटेरियल है, ठीक है, हमारा क्या है? वेस्ट मटेरियल है एक, ठीक है। अब वो क्या जाएगा? लंग्स में जाएगा और वहाँ पे क्या होगा? गैसेस एक्सचेंज होगा। जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है जिसमें ऑक्सीजन नहीं है, वही लंग्स में जाके क्या होगा? गैसेस एक्सचेंज होगा। अब बाहर से हम ऑक्सीजन लेंगे तो वहाँ पे क्या होगा? तो क्या होगा? गैसेस का एक्सचेंज होगा और यही PROCESS दोबारा से चलती रहेगी। मुश्किल नहीं है। जैसे मैं आपको दोबारा से एक और बार बता देता हूँ सिर्फ heart का, कि जो heart में सबसे पहले जो ब्लड आता है वो आता है लेफ्ट आर्ट्रियम में, ठीक है। heart में सबसे पहले ब्लड आता है लेफ्ट आर्ट्रियम से, लेफ्ट आर्ट्रियम से जाता है वो लेफ्ट वेंट्रिकल में, लेफ्ट वेंट्रिकल से वो पूरे बॉडी में जाता है, पूरे बॉडी में ऑक्सीजन सप्लाई करता है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है जिसमें ब्लड, जिसमें ऑक्सीजन नहीं है, वो आता है राइट आर्ट्रियम में, राइट आर्ट्रियम से जाता है वो राइट वेंट्रिकल में, राइट वेंट्रिकल से जाता है वो सीधा लंग्स में गैसेस एक्सचेंज करने के लिए। तो ये बहुत ही सिंपल PROCESS है। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ इसको लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाए, क्योंकि जो हमारी वीडियो है करीब 90% लोग वो देखते हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.